च्वालाची में दर्शन के बाद राजसबा सांसर डॉक्टर सिकंदर कुमार ने कहा कि भारती जुनता पार्टी का दृष्टी पत्र एक मजबूत दृष्टी पत्र होगा जिसमें सभी वर्गों, शेत्रों, जिलों और मंडलों का ख्याल रखा जाएगा ये दृष्टी पत्र प्रदेश वासियों के सैयोग से बनेगा और जनता को एसास होगा कि इसमें उनके हर सुझाव को लिया गया है वह उन्हें बताए कि दो मा में हिमाचल में चुनाव होने वाले हैं और बीज़िपी ने चुनाव के दृष्टी गत, प्रबंदन और संचालन कमिटियां बनाई है इसमें 21 उप समिटियां बनाई गई है जो कि 20 सतंबर को अपना ड्राफ पेश करेंगी और 21 सतंबर को फिर बैठक होगी चुनाव दृष्टे पत्य को मजबूत बनाने के लिए एक पोर्टल भी बनाया गया है और एक वाटसेप ग्रुप भी बनाया जा रहा है उन्होंने प्रदेश की जनता से कहा है कि जनता पोर्टल या ग्रुप में सुझाओ दे ताकि उन्हें एसास हो कि जो वि अतार्टी में सिंचालन और प्रवर्णन समिख्यां मनाया एक और प्रवर्णन समिख्य में जो बिजन डॉपलमेंट के जिश्टी पत्र जो हमें कहते हैं जुष्ता धिमा बुझे दिया है और इस इंपत्र में 21 सब समिख्या थकंए कि आसे दिस समिख्यां कि और sexuality है। मेरा आपके मार्दम से यागरे है कि चुनाथ इस्तिबत्र सिमिती में एक पोर्टल जो है वो मार्दे जन्ता पार्टी कूर्ट से लाउंच किया है कुरों प्रदेश के दितारे करता है पूरी आउंजन्ता है उसके मार्दम से अपना सुझाब दे सकती है और इसके साथ साथ हमने एक वर्टसाइब भी बनाया है उसके मार्दम से भी आप सुझाब भी सकते हैं हमाचल हेटनेक हॉस्पिटल मेकिंग लाइफ ब्यूडिफुल या आपको एक छट के नीचे मिलेंगी कई सुविधाएं जैसे एन्टी क्लिनिक, डेंटल क्लिनिक, इसके लावा यहां होती है सिर्फ, गला और फेश्यल रिकंस्ट्रक्टिब सरजरी और सभी का अपचार मुनासिब दाम में किया जाता है साथी हिमकेर और आईशमान कार्ड भी माने है ताकि आपको मिलें बेहतर इला और आप जीएं बेहतर जिंदगी हमारा पता है हिमाचल हैडनेक सेंटर एड डॉक्टर एस ठाकुर मेमोरियल मल्टी स्पैशलिटी हॉस्पिटल नेर नादाउन चौक हमीरपूर